वेदिक जोतिश अनुसार समय समय पर चंदर और सूर्य ग्राण पढ़ते हैं जिसका प्रभाव माना जीवन पर और प्रितिव पर पढ़ता है बदादे कि साल का अंतिम चंद ग्राण 28 हक्टूबर को पढ़ने जा रहा है इस दिन शरत पूर्णिमा भी है जोतिस में इस घटना को बेहत महत पूर्ण माना जा रहा है कुंकि तीस साल वाई शरत पूर्णिमा पर चंद ग्राण पढ़ने जा रहा है और इस दिन गच केसरी योग भी है ऐसे में इस ग्राण का प्रभाव सभी राशों के जातकों पर देखने को मिलेगा लेकिन तीन दाशी ऐसे हैं जिनको इस समय आकस्मिक धनलाब और तरक्की हो सकती है आपको बताएं में तीन दाशी कौन शी है तो तीन दाशी में पहली राशी है व्रश राशी आप लोगों के लिए चन्द ग्राण लापकारी साबित हो सकता है इस समय आपके इच्छाएं की पूर्ती होगी साथी रुके हुए काम भी तेजी से पूरे होंगे वहीं योजनाओं में सफलता मिलेगी और वहीं करियर में तरक्की और वेतन में विरद्दी हो सकती है प्रेम समंदों के मामले में भी ये वक्त बहुत शांदार रहने वाला है आप बिजनेस करते हैं तो कोई बड़े जील आपको हासल हो सकती है और आपकी आरतिक इस्तिती काफी मजबूत होगी साथी इस समय आपको संतान पक्ष में कोई शुप समाचार जोर मिल सकता है चंद गिरन आप लोगों के लिए अनुकुल सिद्ध हो सकता है इस समय आपको तनाप से मुक्ति मिलेगी साथी इस समय आप धनकी सेविंग करने में सफ़ल रहेंगे वही करियर के समंदित कई भेतरिन अफसर आपको मिलने वाले हैं आपके इच्छाओं की पूर्टी होगी साथी इस समय आप नया वाहन और प्रपिट्री खरीश सकते हैं साथी इस अवधी में आपको आपके मान समान और प्रिथिस्टा की प्राप्ति होगी वही आर्थिक इस्तिती में सुधार आएगा वही व्यापारी इस समय कोई नई डील कर सकते हैं जो लापकारी सिध्ध हो सकती है आप लोगों के लिए चंद ग्रेंड लापरत सिध्ध हो सकता है इस समय आपको संतान पक्ष से कोई सुध समचार मिल सकता है साथी नया काम शुरू करने के लिए समया नुकूल है वहीं कारुबार में सपलता मिलेगी और धन की बरद्धी होगी वही लव लाइफ में भी पार्टनर के तराश आपके लिए पूरी होने वाली है आपके आर्टिक स्थिती में भी काफी सुधार आने वाला है साथ ही इस अब्धी में आपके रुके वे काम बनेंगे वहीं आपको फसावाधन मिलेगा यानि तीन दाशियां बरश, मिथुन दाशी और करकराशी इन तीनों की ही किसमें चमक सकती है बनने शेनल के साथ बहुत बहुत धन्यवाद